नमस्कार दोस्तों astronnumero में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस बार कोविड के चलते शायद हमारे एरियाज में होलिका दहन नहीं हो पाएगी और शायद हम उस प्रकार से होली भी ना खेल पाए जैसे हम पहले खेला करते थे। तो आप मेरे बताए हुए जो होलिका दहन के उपाय हैं वो कैसे करेंगे? और जो लोग परदेश में रहते हैं उन्हें तो कभी होलिका दहन का लाभ हुआ भी नहीं होगा शायद। तो ऐसे में आपको निराश होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने शिवरात्रि पर खुद आप घर पे कैसे शिवलिंग बना सकते हैं वो आपको बताया था, वैसे ही मैं आपको इस बार बताऊंगी कि आप अपने घर पर होलिका दहन कैसे कर सकते हैं। तो आप इसे आप हर साल कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में होलिका दहन होती है तो आप वहां जाइए, वरना आप ये वाला वीडियो देखकर अपने खुद के घर पर आप होलिका दहन कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक मिट्टी का बर्तन, एक सूखा नारियल जो ब्राउन कलर का होता है वो, कुछ चावल के दाने, गुलाल, और आपको चाहिए होगा जो गोबर के उपले होते हैं, गाय के गोबर के उपले, वो आपको चाहिए होंगे। ठीक है। इसके बाद आपको चाहिए अपने घर में से जो भी कोई ऐसी लकड़ी होगी जो आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, वैसा कोई लकड़े का टुकड़ा या फिर लकड़ी अगर आपके पास है तो वो, और अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो अपने घर के पौधे में से आप कुछ जो टहनियां हैं पौधे की वो आप तोड़ के यूज कर सकते हैं। ठीक है, आपको ये सारी चीजें, इससे आपको होलिका दहन करना है। ठीक है, अभी आप क्या करेंगे, एक मिट्टी का बर्तन लीजिए, उसके अंदर आप गाय के गोबर के उपले डालिए। अगर आपको मिलते हैं तो ठीक है, इनमें से जो भी सामग्री आपको मिलती है आप यूज कर सकते हैं। अगर कुछ नहीं मिलता है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, बस श्रद्धा से आप ये जलाइएगा और कुछ नहीं। ठीक है, तो आप ये गाय के गोबर के उपले अगर मिलते हैं तो डालिए, अगर वो है तो अच्छी बात है, डाल दीजिए। फिर उसके बाद आप उसके ऊपर थोड़ा सा जो लकड़ी का टुकड़ा मैंने कहा है वो लकड़ी का टुकड़ा आप डालिए, जो आपके पौधे की टहनियां हैं आप वो डालिए। आप दोनों यूज कर सकते हैं या फिर दोनों में से कोई एक चीज का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसके बाद आप चावल के दाने डालें, थोड़ा सा गुलाल डालें। इसके साथ साथ आपको चार कपूर की गोलियां भी इसमें डालनी है, क्योंकि कपूर बहुत ही शुभ माना गया है और कपूर जो है उससे आपके घर में और आपके जीवन की जो नकारात्मक ऊर्जाएं होती है वो भगाने का काम कपूर करता है। ठीक है, तो आपको चार कपूर की गोलियां भी डालनी है। इसके बाद आप थोड़ा सा गाय का शुद्ध घी उस पर डालें और फिर आप उसे होलिका के समान जो सम्मान होता है वैसा आप उसे माने और फिर उसमें आप आग लगा दें। ठीक है, अब जैसे ही अग्नि जलती है आप उसे ये मनोकामना करिए कि आपके जीवन से नकारात्मक ऊर्जाएँ जो है, वो इस अग्नि में जल रही है। ठीक है? अब ये आपको जलानी है छह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर आठ बजकर पचपन मिनट तक के बीच में। ये है होलिका दहन का इस साल का मुहूर्त। ठीक है? अब जब आपने इसे जला दिया और जो अग्नि जो है वो हो गई, अब वो जलने लगी है, तब आपको क्या करना है, अपने हाथ में थोड़ा सा जल लेना है। अगर आप ये अपने घर के बाहर कर रहे हैं तो तीन बार आप क्लॉकवाइज परिक्रमा करते हुए ऐसे पानी थोड़ा थोड़ा आप होलिका दहन के आजू बाजू छिड़कें। होलिका के ऊपर छिड़कना नहीं है, होलिका के आजू बाजू आपको थोड़ा सा छिड़कते हुए जाना है। ऐसे चलते चलते आप अपनी मनोकामना बोलते हुए छिड़कते रहिए, ठीक है? अगर आप घर पर हैं और आप ये बाहर नहीं कर रहे हैं तो आप ऐसे थोड़ा थोड़ा ऐसे सेमी सर्कल में आप थोड़ा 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 करके छिड़क दीजिए होलिका के बर्तन, जो आपका मिट्टी का बर्तन है उसके आजू बाजू बस आपको इतना करना है और फिर आपको मेरी बताई हुई जो भी जो भी मेरे बताए हुए उपाय है, आपको उनमें से कोई भी करना है, आप कर सकते हैं। इसके बाद जब देर रात हो जाती है तो आप थोड़ी सी जो राख होलिका की जलने के बाद राख बचती है, उसको आप थोड़ा सा लेकर उसमें थोड़ा सा गुलाल मिलाकर और थोड़ा सा गंगा जल या गुलाब जल मिलाकर एक पेस्ट बनाकर अपने घर के दोनों तरफ़ जो है आप स्वस्तिक बना लीजिए। और इससे आपके घर में जितनी भी नकारात्मक ऊर्जाएँ हैं वो निकल जाएँगी। ठीक है? अब दूसरे दिन आपको ये राख को जाने नहीं देना है। आप इसे अपने घर में थोड़ा सा छिड़क दीजिए, अपनी तिजोरी में डाल दीजिए। आप इस राख का इस्तेमाल रोज अपने घर पे, घर के दरवाजे पर स्वस्तिक बनाने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपको इस राख का इस्तेमाल नहीं करना है किसी भी प्रकार से तो आप इस राख को अपने घर के पौधे में भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसे बहते हुए जल में प्रवाह कर सकते हैं, या फिर आप उसे किसी मिट्टी के नीचे दबा सकते हैं। बस, इससे आप अपने खुद के घर में होली का दहन भी कर पाएँगे और आपको होली मनाने का जो उत्साह है वो भी आप में बना रहेगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको यही वीडियो है इंग्लिश में देखना है तो आप मेरे Instagram पेज पे जा सकते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।